अस्सलाम वालेकुम everyone and welcome back to another video. उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज की वीडियो इसी के साथ करते हैं स्टार्ट। आज की वीडियो एक बार फिर से इंफॉर्मेटिव वीडियो है और लिंक्ड है मेरी लास्ट Canada Visit visa के प्रोसेसिंग टाइम वाली वीडियो से। उस वीडियो में जब मैंने वो वीडियो अपलोड की थी तो इंस्टाग्राम पर मैसेजेस आए थे और वीडियो पर कुछ कमेंट्स आए थे और ज़्यादातर क्वेश्चन सेम ही थे। तो मैंने सोचा एक वीडियो इस बारे में बनाते हैं और आपको सारे डॉक्यूमेंट से रिलेटेड full process explain करते हैं। कनाडा का Visit visa का प्रोसेस क्या है, स्पेशली अगर आप UK में हो और यहाँ से आप कैसे वीज़ा अप्लाई करोगे। कुछ कमेंट्स पे सबसे पहले आते हैं जो कि ज़्यादा पूछे गए थे। नंबर वन क्वेश्चन जो कि पूछा गया था वो ये पूछा गया था कि आपका करंट स्टेटस क्या है UK में और किस बेस पे अप्लाई किया था। मेरा जी करंट स्टेटस है वर्क वीज़ा। मैं एज अ स्किल्ड वर्कर हूँ यहाँ पर और स्किल्ड वर्कर की बेस पर मैंने अप्लाई किया था। सेकंड जो मोस्ट कॉमन क्वेश्चन आया था कि आपकी कोई ट्रैवल हिस्ट्री है। ऑब्वियसली मेरी ट्रैवल हिस्ट्री है, ये भी मैं आगे वीडियो में आपको एक्सप्लेन करूँगा। और उसके अलावा आ, एक और क्वेश्चन आया था बैंक स्टेटमेंट से रिलेटेड कि बैंक स्टेटमेंट में जब आप आ, केस सबमिट कर देते हो और अमाउंट जो आप वहाँ पर शो करते हो वो क्या उतनी ही रहनी चाहिए या आप विड्रॉ करा सकते हो। ऑब्वियसली टेन मंथ्स का टाइम पीरियड है तो काफ़ी ज़्यादा टाइम पीरियड है। तो ये सारे क्वेश्चन जो हैं मैं आज की वीडियो में डिस्कस करूँगा। फर्स्ट ऑफ ऑल स्टार्ट करते हैं प्रोसेस से। अच्छा जी, प्रोसेस कुछ इस तरह से है कि दो तरीके से आप अप्लाई कर सकते हो। एक है जीसीसी की पोर्टल और एक है आईआरसीसी पोर्टल। दोनों में थोड़ा सा डिफरेंस ये है कि आईआरसीसी जो है टोटली ऑनलाइन बेस है, ठीक है, सारी एप्लीकेशन ऑनलाइन सबमिट होती है। मैंने वो अभी तक यूज़ नहीं किया टू बी ऑनेस्ट, लेकिन जो अदर मैंने अपने दोस्तों के लिए, अपने फैमिली मेम्बर्स और अपने लिए यूज़ किया है वो है जीसीसी की पोर्टल। इसमें यह है कि आप होता ये भी प्रोसेस सारा ऑनलाइन है, लेकिन इसमें सारे जो एप्लीकेशन फॉर्म्स होते हैं सारी इन्फॉर्मेशन आप डाउनलोड करते हो, अपने कंप्यूटर में कंप्लीट करते हो और देन आप अपलोड करके दोबारा से सबमिट करते हो। अच्छा जी, अब वन बाय वन डिस्कस करते हैं इसमें कौन कौन सी चीज़ जो होती है वो अपलोड करनी होती है। नंबर वन चीज़ तो आप जीसीसी पोर्टल पे ना अपना लॉगिन आईडी बनाते हो और सारे अपनी इन्फॉर्मेशन देते हो। आप आ, आपकी नेशनैलिटी क्या है, आप कौन से कंट्री में रेजिडेंट हो और सारी इस तरह की बेसिक चीज़ें और क्यों जाना चाहते हो कनाडा में। जब आप ये सारा एप्लीकेशन फॉर्म एक छोटा सा कह लो कि स्टार्ट में इंट्रोडक्शन का फॉर्म होता है, जब आप ये कंप्लीट कर देते हो तो उसके बाद आपको वो फॉर्म दे देते हैं कि ये ये फॉर्म है जो आपने कंप्लीट करने हैं और सेंड करने हैं। नंबर वन चीज़ उसमें आती है एप्लीकेशन फॉर्म ऑब्वियसली, और नंबर टू चीज़ आती है फैमिली इंफॉर्मेशन फॉर्म। ये दो फॉर्म जब आप डाउनलोड कर लेते हो इसमें ऑब्वियसली आप सारी चीज़ें अपनी लिख देते हो, अपना सारा बायोडाटा और उसके अलावा डेट ऑफ ट्रैवल और कौन से कंट्री और किस होटल में जाके स्टे करोगे और कितनी अमाउंट जो है आपको चाहिए होती है। ये तो हो गया एप्लीकेशन फॉर्म। सेकंड चीज़ इसके अलावा होती है family information form. Family information form भी बेसिकली आप अपने ब्रदर्स, सिस्टर्स, मॉम, डैड सब का लिख देते हो उस एप्लीकेशन फॉर्म में। ये इसलिए होता है कि अगर आप बाद में इमिग्रेशन की तरफ जाते हो तो उनके पास रिकॉर्ड्स हों और आप अपनी फैमिली को भी स्पॉन्सर कर सको।
ये दो चीज़ें होगी। इसके अलावा थर्ड डॉक्यूमेंट आता है। आ, अच्छा, ये दो चीज़ें अपलोड करने के बाद डिफरेंट टैब्स बने हुए होते हैं उसमें, जिसमें डिफरेंट डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने होते हैं। नंबर वन चीज़ अब मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा वन बाय वन जो कि मैंने डॉक्यूमेंट्स अटैच किए थे। एप्लीकेशन फॉर्म हो गया, फैमिली इंफॉर्मेशन फॉर्म हो गया, नंबर थर्ड डॉक्यूमेंट था बैंक स्टेटमेंट। बैंक स्टेटमेंट मैंने अपना seven to ten days trip लिखा था और उसमें अब अच्छा, मैं अपनी तो मैंने तो ज़्यादा बैंक स्टेटमेंट शो की थी, लेकिन आपको नॉर्मली बता देता हूँ, अगर आप सेवन डेज़ के लिए अप्लाई कर रहे हो तो around one thousand pound to one thousand five hundred pound enough है आपकी बैंक स्टेटमेंट में for a period of six months continuous. आपका क्लोजिंग बैलेंस इतना हो या इससे अबव हो, fifteen hundred pound for seven to ten days या six to ten days time period के लिए। ये तो होगी बैंक स्टेटमेंट की बात। उसके अलावा नेक्स्ट आता है आपके स्टेटस के डॉक्यूमेंट। उसमें ऑब्वियसली आप यूके का वीज़ा अपलोड करोगे, अपना पासपोर्ट अपलोड करोगे, पासपोर्ट की कॉपी अपलोड करोगे। इसके अलावा नेक्स्ट चीज़ एक और आई थी ट्रैवल हिस्ट्री के बारे में। अच्छा, ट्रैवल हिस्ट्री का भी एक अलग सेक्शन होता है जहाँ जहाँ पर आपने अपनी सारी जो पासपोर्ट के सारे पेजेस की इन एंड आउट की स्टैम्प्स होती हैं डिफरेंट कंट्रीज़ में, वो सारे अपलोड करनी होती हैं। अगर आपके पास बोर्डिंग पासेज हैं, फॉर एग्जांपल आप जर्मनी गए हो, आपके पास बोर्डिंग टिकट पड़ा हुआ है, या आप किसी भी कंट्री गए हो वहाँ का, का ई वीज़ा पड़ा हुआ है, या सारे in and out and visa की कॉपीज़ जो हैं वो आप उन्हें स्कैन करके उस सेक्शन में अपलोड करनी होती हैं as a proof of travel history. इसके अलावा आपके फाइनेंशियल डॉक्यूमेंट्स में बैंक स्टेटमेंट के अलावा एक और सेक्शन होता है जहां पर आप अपने वर्क से रिलेटेड डॉक्यूमेंट अपलोड करते हो। मेरे केस में ऑब्वियसली मैं स्किल्ड वर्कर हूँ, तो मैंने अपनी लास्ट सिक्स मंथ्स की पे स्लिप्स अपलोड की थी और उसके अलावा एम्प्लॉयमेंट कॉन्ट्रैक्ट अपलोड किया था। मेरा कॉन्ट्रैक्ट परमानेंट है तो मैंने उन्हें बताया था मेरा परमानेंट कॉन्ट्रैक्ट है। और उसके अलावा आपके रेजिडेंस स्टेटस में आप additional document as a tenancy agreement भी अपलोड कर सकते हो। अच्छा जी, ये तो सारी चीज़ें होगी बेसिक चीज़ें जिसमें जो आपने सारी अपलोड करनी होती हैं। उसके अलावा इन द एंड एक एडिशनल डॉक्यूमेंट का सेक्शन भी होता है जहाँ पे ये यहाँ पर जो चीज़ होती है ना, ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है। एडिशनल डॉक्यूमेंट लिखा उन्होंने एडिशनल होता है पर वो इंपॉर्टेंट चीज़ होती है। उसमें बेसिकली आपने अपना कवर लेटर अटैच करना होता है लिख के, तो वो अच्छा सा लिखा होना चाहिए। अगर आप मुझसे पूछो तो मैंने अपना किस तरह प्रिपेयर किया था, तो बेसिकली सिंपल कवर लेटर था, लेकिन उसमें मैंने अपना सारा पर्पज़ एक्सप्लेन किया था। नंबर वन चीज़ मैंने बताई थी कि मैं ट्रैवल व्लॉगर हूँ, मैं इस तरह जाके टोरंटो वगैरह में ट्रैवल VLOGS बनाना चाहता हूँ, नायग्रा फॉल्स विजिट करूँगा। उसके अलावा मेरे टाइज़ क्या क्या हैं, आ, मेरे एम्प्लॉयमेंट टाइज़ के बारे में मैंने लिखा, ऑब्वियसली मैं यहाँ पर परमानेंट एम्प्लॉई हूँ। मैंने सोशल टाइज़ के बारे में लिखा, सोशल टाइज़ में आ जाता है कि आप कितना अरसा से यूके में रह रहे हो, ठीक है, आ, आपके लिंक्स कितने बने हुए हैं, इस तरह की सारी चीज़ें ना। और उसके अलावा फैमिली टाइज़, फैमिली टाइज़ में मैंने अपना लिखा, मेरी more than seventy percent obviously family UK में है, तो मैंने अपना बताया कि मेरे यूके में काफ़ी ज़्यादा टाइज़ हैं और आ, बाकी उसके अलावा पाकिस्तान में भी टाइज़ हैं, कनाडा में मेरे कोई टाइज़ नहीं है। तो इस तरह से एक सोशल टाइज़ हो गया, इकोनॉमिक टाइज़ हो गया, उसके अलावा फैमिली टाइज़ हो गया, इंटरनेशनल ट्रैवल हिस्ट्री के बारे में भी मैंने उसी में लिख दिया था। आ, तो बेसिकली आपने उस लेटर में सारा एक्सप्लेन करना होता है कि आप कितने ज़्यादा कह लो कि आपके कनेक्शंस या आपके टाइज कितने ज़्यादा होम कंट्री के साथ हैं और कितने कंट्री ऑफ रेजिडेंस के साथ हैं। तो ये सारे डॉक्यूमेंट्स जो है अटैच करके मैंने केस सबमिट किया था। केस जब ये आप सारे अपलोड कर दो तो एक और ऑप्शन आता है अपनी डिजिटल फ़ोटो अपलोड करने का, पासपोर्ट साइज़, वो वाइट बैकग्राउंड के आगे खड़े होके आप फोटो मोबाइल में बना के अपलोड करते हो। हंड्रेड एंड एटी डॉलर या hundred and fifty dollar I think fees होती है, वो अपलोड करते हो, सबमिट करते हो। सबमिट करने के साथ ही आपके पास एक दिन बाद लेटर आ जाता है कि बायोमेट्रिक्स आके दो। बायोमेट्रिक्स जब आप देते हो तो उसका बाद आपने बस वेट ही करना होता है। तो मेरे केस में टेन टू इलेवन मंथ्स लग गए थे और फिर पासपोर्ट की रिक्वेस्ट आई थी, तो ऑब्वियसली फिर मैंने पासपोर्ट जमा करवाया और वीज़ा हो गया। ये था जल्दी से क्विक ओवरव्यू। उम्मीद है आपको आज की वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी होगी और इस सारे सिनेरियो में कोई भी चीज़ आपको आ, समझ ना आई हो तो ऑब्वियसली आप मुझे कॉन्टैक्ट कर सकते हो ऑन इंस्टाग्राम, मेरी आईडी आपको शो हो रही होगी यहाँ पर। और इंटरनेशनल ट्रैवल हिस्ट्री के बारे में क्वेश्चन एक मुझे याद आ गया, कमेंट्स में आया था कि कौन कौन से कंट्री ट्रैवल किया हुआ है, तो मैंने उन्हें ऑब्वियसली एक्सप्लेन किया था मोरक्को का, टर्की का, बेल्जियम, नीदरलैंड्स, फ्रांस, इस तरह के सारे कंट्रीज़ मैंने एक्सप्लेन किए थे। तो इस बेस पे अल्हम्दुलिल्लाह जी आ, मेरा वीज़ा हो गया। और बस जी यही थी जी इंफॉर्मेटिव वीडियो, उम्मीद है आपको इंटरेस्टिंग लगी होगी और इन्फॉर्मेटिव लगी होगी इंटरेस्टिंग से ज़्यादा। तो इसी के साथ होगी मुलाकात आपसे अपनी नेक्स्ट वीडियो में। टिल then अल्लाह हाफिज़, दुआओं में याद रखिएगा।